हेलो यूपीएससी एस्पिरेंट, और कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे। लगातार खबरों में रह रहा है कि रुपया लगातार डाउन हो रहा है डॉलर के मुताबिक। यहाँ तक कि जो हमारी वित्त मंत्रालय है उसकी तरफ से भी यह कहा गया कि रुपया कमज़ोर नहीं हो रहा बल्कि डॉलर मजबूत हो रहा है। काफ़ी कंट्रोवर्शियल पूरे साल भर के मामला रहा है। तो यूपीएससी इस पर प्रीलिम्स पे क्वेश्चन पूछ सकती है और यहाँ से क्वेश्चन क्या बन सकता है, यही बन सकता है कि जो रुपया है उसके अवमूल्यन मतलब उसके जो फॉलिंग है, उसका जो गिरावट है, उससे क्या संबंध है, मतलब किस चीज़ से रुपये के गिरावट से संबंधित चीज़ें हो सकती हैं। तो उसमें जैसे नंबर एक ध्यान रखिएगा, जो अमेरिका का केंद्रीय बैंक है जिसे हम लोग फेडरल रिजर्व कहते हैं, वह जो बैंक है वह क्या कर रहा है, अपने इंटरेस्ट रेट को बढ़ा रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप जो फेडरल बैंक जो सिक्योरिटीज़ इशू कर सकता है, इशू करता है या जो बॉन्ड इशू करता है, उस पर वो ज़्यादा इंटरेस्ट दे रहा है। अगर आप जाके उसके बॉन्ड को खरीदेंगे तो आपको ज़्यादा इंटरेस्ट मिलेगा। ध्यान रखिए, इस समय लगभग चार परसेंट के आसपास इंटरेस्ट रेट आ गया है, जो पहले कहीं ना कहीं एक या दो परसेंट के आसपास रहता था। तो चार परसेंट होने की वजह से जितने भी इन्वेस्टर हैं वो उसकी तरफ ज़्यादा तेज़ी से जा रहे हैं और ज़्यादा लोग क्या कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट वहाँ कर रहे हैं। कहाँ पे? जो यूएस का फेडरल रिजर्व बैंक है उसके बॉन्ड में या उसकी सिक्योरिटीज़ में। तो ये पहला कंडीशन है। जब भी वो इंटरेस्ट बढ़ाएगा तो क्या होगा, डॉलर की डिमांड बढ़ जाएगी। सीधी सी बात है, सबको डॉलर चाहिए, ठीक है। दूसरा केस ध्यान रखिएगा, ट्रेड डेफिसिट। जैसे भारत का जो भी व्यापार होता है उसमें हम आयात ज़्यादा करते हैं, निर्यात कम करते हैं। इस वजह से क्या होता है कि हमारा ट्रेड डेफिसिट बना होता है, मतलब एक तरह से देखा जाए व्यापार घाटा हमेशा रहता है। जब भी व्यापार घाटा बढ़ेगा तो क्या होगा, रुपया का अवमूल्यन होगा ही होगा, रुपया फॉल करेगा ही करेगा। तो दो बातें। तीसरा ध्यान रखना है, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स। ये कौन होते हैं? देखिए, जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स होते हैं, इनको अपना पैसा जहाँ इन्वेस्ट करना होता है वो सीधी सी बात है, वो इस जगह इन्वेस्ट करते हैं जहाँ पे कंपनी के स्टॉक में या उनके छोटे मोटे काम में। तो ये लोग क्या करते हैं, सिर्फ प्रॉफिट का इनका मोटिव होता है, प्रॉफिट आया ये लोग आगे किनारे हो जाते हैं। तो भारत में अगर विदेशों से कोई पैसा आया है, मान लीजिए टाटा कंपनी या रिलायंस कंपनी में पैसा लगा हुआ है शेयर्स में, लेकिन लोगों को पता चला कि ये रिजर्व में ज़्यादा लगाने से बेनिफिट है, तो यहाँ से पैसा निकाल के वहाँ लगा रहे हैं। तो इससे क्या हो रहा है, डिमांड डॉलर की बढ़ रही है, रुपया फॉल कर रहा है, ठीक। जो एफ पी आई है, एफ पी I S है ना, एफ पी I जिसे हम बोलते हैं फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स। ये अगली बात करते हैं हम लोग क्रूड ऑयल की। जैसा कि जान रहे हैं लगातार जो यूक्रेन और रशिया का युद्ध हो रहा है, इससे क्या हो रहा है, यूक्रेन रशिया के युद्ध के कारण जो क्रूड ऑयल है वो बीच में भी महंगा हुआ था और अभी भी महंगा है। तो इससे क्या हो रहा है, हमें इंपोर्ट पे ज़्यादा बिल देना पड़ रहा है। जब भी इंपोर्ट ज़्यादा होगा तो डॉलर की डिमांड बढ़ जाएगी और जब भी डॉलर की डिमांड बढ़ेगी तो रुपया का अवमूल्यन होता है होता है। तो चार बातें ध्यान रखना है। नंबर एक, फेडरल रिजर्व जो है अगर वो इंटरेस्ट बढ़ाएगा तब। दूसरा, ट्रेड डिफिसिट मतलब व्यापारिक घाटा होगा तब। फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स जो हैं जब भी वो निकल के जाएंगे, मतलब वो मार्केट से पैसा खींच के लेकर जाएंगे, तब क्या होगा, डॉलर मजबूत होगा और रुपया का मूल्यन होगा। और तीसरा क्रूड ऑयल, और चौथा है पॉइंट क्रूड ऑयल के बढ़ने पर, ठीक। तो ये चार पॉइंट्स हमेशा ध्यान रखिएगा। देखिए जब भी रुपया डाउन होगा तो इसके दो एस्पेक्ट्स हो सकते हैं, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव। पहले पॉजिटिव देख लेते हैं। देखिए पॉजिटिव में क्या होगा कि हमें क्या होगा, जो हम एक्सपोर्ट करेंगे उसकी डिमांड बढ़ जाएगी क्योंकि रुपया सस्ता।